हलो स्टूडेंट, इंप्रूव्मेंट कंपार्टमेंट वालो बच्चों की कुछ डाउट है और उसी के रिकार्डिंग आज में वीडियो लेके आया हूँ पहला डाउट तो यह है कि बच्चों को स्कूल की तरफ से हार्ड कॉपी मिल गई है और जो बच्चों को हार्ड कॉपी मिली है उसमें पहले वो पास थे और उसके बाद इंप्रूव्मेंट का एक्जाम दिया उसमें वो फेल हो गए या उनका आर्टी लगा था, कंपार्टमेंट लगा था तो उनको जो मार्शीट मिली हुई है, मार्शीट में इस्कूल की तरफ से पहले वाली मार्शीट मिली है तो पहले वाली मार्शीट मिली है उसके वाबजूत भी कुछ बच्चों को confusion है कि सर क्या मेरी यही मार्शीट valid या authentic मानी जाएगी हर जगे तो मैं एकदम किलियर कर दूँ कि जो स्कूल की तरफ से मारसीट मिली है वो एकदम authentic है, किलियर है क्योंकि उस पे स्कूल के teacher के signature है CBSC के जो exam controller है उनके signature है तो उससे ज़्यादा validation और क्या चाहिए किसी को तो ठीक है तो CBSC की तरफ से जो मारसीट आई है और स्कूल ने उसको अपनी तरफ से approve करके दिया है वो final मारसीट रहेगी इसके अलावा एक और doubt है कि अगर किसी बच्चे के पास दो मारसीट है तो उन दौनों में से कौन सी मारसीट को वो use करेगा या use करना चाहिए तो दौनों में से जिसमें ज़्यादा नमबर आए है उस मारसीट को use करना चाहिए बच्चे को क्योंकि CBSC की तरफ से वो बच्चे को release की गई है दी गई है तो CBSC की तरफ से दी गई है तो वो भी authentic मानी जाएगी अब सबसे बड़ा confusion है बच्चों को कि कि कमपार्टमेंट वाले जो बच्चे हैं उनका एक्जाम अभी होगा टर्म वन के एक्जाम के साथ होगा लेकिन अगर एक्जाम होना होगा तो 30 डेट तक यानि इस मन्त के last तक कोई नो कोई CBSC अपनी तरफ से input या circular release करेगी या date seat को deliver करेगी अगर ऐसा होगा ठीक है वैसे chances कम है लेकिन CBSC का कहा नहीं जा सकता वैसे मुझे भी personally मैं बताओ chance बहुत कम लग रहे हैं अगर कोई chance होता है तो उस पे हम update जरूर लेके आएंगे CBSC अपनी तरफ से कोई circular release करेगी improvement compartment वाले बच्चों के लिए तो उस पे भी हम news लेके आएंगे बच्चे tension ना लें जो बड़े हुए number है वही उनकी मारसीट final मानी जाएगी आगे कोई update आएगा वो हम जरूर लेके आएंगे ओके thank you